हेलो अस्सलाम वालेकुम वीवर्स हम आपके लिए आज Roghni बनाने लगे हैं। कुछ लोग इसे मीठा केक भी कहते हैं। इसके लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है, एक अदद अंडा, ड्राई फ्रूट, आटा और गुड़ वाला पानी मीठा। एक आधा किलो गुड़ हो तो आधा किलो से कम आटा डालते हैं, यानी कि तीन प्याली मैंने आटा लिया है, एक चम्मच सौंफ लिया है इसमें और एक चम्मच ही मैंने छोटा चम्मच मीठा सोडा लिया है, दो चम्मच मैंने ईस्ट के लिए हैं ताकि केक को ख़मीर किया जा सके, यानी रोगनी को। तो मैंने तीन प्याली आटा लिया है, नॉर्मल आटा जो होता है। कुछ लोग मैदे का बनाते हैं तो मैंने आटे का बनाने लगी हूँ। आधा किलो गुड़ लेके तीन प्याली आटा लिया है, सौंफ डाली है, छोटी इलायची का पाउडर डाला है और आधा किलो गुड़ को मैंने एक गिलास पानी में बना लिया है, पका लिया है और ठंडा करने के बाद ये आटा मैंने गूंदा, गूंद रही हूँ आपके सामने। और उसके बाद मैंने इसको मैरिनेट करने के लिए एक चम्मच आयल का डाला और इसको मैरिनेट करने के लिए दो घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये आटा खमीर बन जाए और फूल जाए। जब फूला होगा आटा तो इसका जो रोगनी बनती है वो बहुत ही मीठी बनती है रोगनी, और अच्छी बनती है। और जो मैंने अंडा लिया है वो उसकी जर्दी सिर्फ ब्रश के साथ जब इसको सेट करेंगे केक की तरह तो ऊपर लगाना है, ड्राई फ्रूट ऊपर लगा के तो इसको हमने पका लेना है। चाहे आप तवे पे पका लें, अभी हमने मैरिनेट करने के लिए रख दिया है, चाहे आप तवे पे पका लें इसको दोनों साइडों पे, एक तरफ से सुर्ख हो जाए तो दूसरी तरफ कर लें, चाहे आप ओवन में बना लें इसको। तो इसी तरह रोगनी तैयार होती है। तो रोगनी बनाने के लिए ये है कि मैंने इसका सांचा लिया जिसमें केक बनता है, उसी में हमने ब्रश से इसको आयल एक चम्मच लगाना है। इसको मुकम्मल तौर पे लगा के फिर इसमें बटर पेपर लगा देना है। उसके ऊपर फिर आपने आयल करना है ब्रश के साथ। इसके किनारे अच्छी तरह बनाइएगा रोगनी के, इसको सादा लफ्ज़ में रोगनी कहते हैं और यहाँ पे क्वेटा में, और वैसे इसको मीठा केक भी कहा जा सकता है जिसमें ड्राई फ्रूट भी होता है, सौंफ भी होती है और छोटी इलायची भी होती है। ये गुड़ का ही बनता है। तो वीवर्स इसको फिर सेट कर लेना है सांचे में। जब आप इसको सेट कर लेंगे अच्छी तरीके से, इसके किनारे बराबर कर लेंगे तो इसके ऊपर फिर आपने अंडे की जर्दी लगानी है। अंडे की जर्दी लगाने के लिए सिर्फ आपने सफ़ेदी नहीं लगानी, सिर्फ जर्दी लगानी है। उसके ऊपर आपने जो भी आपके घर में ड्राई फ्रूट मौजूद हो वो आप छोटा छोटा काट लें या चॉप कर लें या छुरी से हाथ से काट लें। तो इसके ऊपर फिर आपने ड्राई फ्रूट डाल देना है। ड्राई फ्रूट में मेरे घर जो था काजू था, बादाम था, पिस्ता था, मैंने थोड़ा थोड़ा इसको क्रश करके तो ये चॉप करके तो मैंने ऊपर डाल दिया है। अब इसे हम ओवन में पकने के लिए रख देंगे। पहले हम इसकी नीची साइड नीचे नीची साइड पकाएँगे, यानी इसको फुल पकाना है हमने। फिर ऊपर वाला चूल्हा जला के ओवन का तो इसको मैंने अच्छा सा Roghni तैयार कर लिया है, जिस पे काजू लगाया था और अंडा लगाया था। और ये हम आपको काट के दिखाते हैं। अगर ये मेरी recipe viewers आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ like, share और subscribe लाजमी करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है और एक हौसला अफजाई होती है, इंसान दोबारा वीडियोस बनाता है। Thank you, अल्लाह हाफिज़।